Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। तो फ्रेंड्स, और एक ब्लॉग के साथ मैं आपसे मिलने आ गई हूँ। आज की ब्लॉग कुछ अलग है, कुछ हटके है और आपके लिए काफ़ी यूज़फुल है। तो फ्रेंड्स, ब्लॉग को स्किप किए बिना लास्ट तक देखना। और फ्रेंड्स, आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ DIY cleaner. इस DIY cleaner को आप कुछ ही घर के इंग्रेडिएंट से बना सकते हैं और इस DIY cleaner से आप क्या क्या साफ़ कर सकते हैं वो भी मैं आपको बताऊंगी। इस DIY cleaner से आपके घर के जितने भी फर्नीचर है वो आप अच्छे से क्लीन कर सकते हैं। आपके टीवी यूनिट है और फ्रीज है या वॉशिंग मशीन है या टीवी है या गैस चूल्हा है या गैस चूल्हा के ऊपर जो टाइल्स रहता है वो है, आप इस DIY cleaner से अच्छे से क्लीन कर सकते हैं। आपके जितने भी TV unit, fridge, washing machine है, ये बहुत ही अच्छे से चमक जाएगा। तो फ्रेंड्स, आज की ब्लॉग काफ़ी यूज़फुल है। तो फ्रेंड्स, ब्लॉग को लास्ट तक देखना और मैं आपको बताऊंगी इसको कैसे बनाते हैं और कैसे यूज़ करते हैं। तो फ्रेंड्स, ब्लॉग पे बने रहना।
तो DIY cleaner बनाने के लिए हमने यहाँ पे नमक लिया है 1 चम्मच, बेकिंग सोडा लिया है और विम लिक्विड लिया है और विनेगर लिया है। आप कोई सा भी नॉर्मल विनेगर ले सकते हैं। और यहाँ पे एक गिलास पानी लिया है। मेजरमेंट के लिए मैंने स्पून और कप लिया है। और यहाँ पे एक बाउल लिया है मिक्स करने के लिए। और हमें चाहिए एक स्प्रे बोतल, तो मैंने कॉलिंग का एक डिब्बा ले लिया है। अब कप ले लेंगे, कप की हेल्प से हम पानी को माप के डालेंगे। तो एक कप हमने पानी डाला है। अब उसी कप के माप से हम आधा कप विनेगर डालेंगे। तो आधा कप विनेगर डाल देंगे। फिर स्पून की हेल्प से हम 2 चम्मच विम लिक्विड डालेंगे। और ये cleaner काफ़ी यूज़फुल है फ्रेंड्स, आप इसको ज़रूर ट्राई करना। आप एक बार इसे ट्राई कर लेंगे ना तो हमेशा इस cleaner को बनाकर ही अपने घर के सारे सामान को क्लीन करेंगे आप। तो 2 चम्मच हमने विम लिक्विड ले लिया है, उसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसमें हम डाल देंगे सॉल्ट और सॉल्ट को भी मिक्स कर लेंगे। फिर इसमें हम डालेंगे बेकिंग सोडा। तो उसी चम्मच की हेल्प से हम 2 चम्मच बेकिंग सोडा डालेंगे। बेकिंग सोडा डालते ही इसमें झाग आ जाएगा फ्रेंड्स, तो घबराने की कोई बात नहीं है। तो 2 चम्मच बेकिंग सोडा डाल के अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और इसको बबल को कम होने तक हम 5 मिनट तक ऐसे ही रख देंगे। 5 मिनट के बाद देखिए हमारे सारे बबल्स कम हो गए हैं और हमारा cleaner बनके रेडी है। अब इस cleaner को हम जो स्प्रे बोतल है उसमें भर लेंगे फ्रेंड्स। तो यहाँ पे देखिए हमारा कॉलिन का डब्बा है, इसमें हम भर लेंगे आराम से।
और अगर आपकी फ्रिज या वॉशिंग मशीन बहुत ही गंदा है या टाइल्स बहुत ही गंदा है, आप इस cleaner को लगाकर 5 मिनट तक रख दीजिएगा और 5 मिनट के बाद क्लीन करना, देखना एकदम चमक जाएगा फ्रेंड्स। अब मैं आपको दिखाऊंगी कि इस cleaner से कैसे क्लीन करते हैं, तो फ्रेंड्स ब्लॉग पे बने रहना। तो अब मैं आपको बेड क्लीन करके दिखाऊंगी फ्रेंड्स। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने एक टिश्यू पेपर ले लिया है। आप कोई भी कॉटन या टिश्यू पेपर ले सकते हैं। और DIY cleaner को टिश्यू पेपर पे लगा लिया है। आपको डायरेक्ट बेड पे DIY cleaner को स्प्रे नहीं करना है, टिश्यू पेपर पे लगाकर तभी क्लीन करना है। अब मैं आपको क्लीन करके दिखाऊंगी। तो देखिए टिश्यू पेपर से मैं क्लीन कर रही हूँ, तो देखिए कितने अच्छे से क्लीन हो गया, चमक गया है हमारा बेड। अब मैं आपको दिखाऊंगी फ्रेंड्स कि आप फ़ोटो फ्रेम को भी कैसे अच्छे से क्लीन कर सकते हैं। तो जैसे हमने बेड को क्लीन किया है वैसे ही सेम हमें फ़ोटो फ्रेम को भी क्लीन करना है। तो वैसे ही टिश्यू पेपर और एक ले लेना है और DIY cleaner को टिश्यू पेपर में लगा लेना है और टिश्यू पेपर से अच्छे से फ़ोटो फ्रेम के ऊपर अच्छे से क्लीन कर लेना है। तो देखिए हमारा फ़ोटो फ्रेम भी कितने अच्छे से चमक गया है फ्रेंड्स। तो ये काफ़ी यूज़फुल हमारा DIY cleaner है। अब मैं आपको दिखाऊंगी कि टाइल्स को भी कैसे क्लीन करते हैं। तो अब स्प्रे बोतल को आपको डायरेक्ट स्प्रे कर लेना है। यहाँ पे आप डायरेक्ट कर सकते हैं, लेकिन बेड जैसे टीवी यहाँ आप डायरेक्ट मत कीजिएगा। आप किसी भी कॉटन में DIY cleaner को लगा लीजिएगा, फिर जाके क्लीन कीजिएगा। तो देखिए हमारा टाइल्स भी अब कितना चमक गया है फ्रेंड्स, कितना पहले डल था।
सो फ्रेंड्स, DIY cleaner आपको कैसा लगा है कमेंट करके ज़रूर बताना। इसी cleaner से मैं अपने सारे फर्नीचर, टीवी, गैस चूल्हा, फिर टायर्स सब कुछ साफ़ करती हूँ और बहुत ही अच्छे से साफ़ होता है और चमक जाता है। आप इस cleaner को ज़रूर यूज़ करना और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको ये cleaner कैसा लगा है। और आज की ब्लॉग अगर आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगी तो लाइक शेयर ज़रूर करना। आप अगर मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना ताकि मेरी आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिले। वीडियो देखने के लिए thank you. फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।